Hello friends, welcome back to our channel Northeast vloggers. दोस्तों, आप लोगों से कई दिनों से मैं नहीं मिला हूं, खासकर XL6 के वीडियोस के साथ। तो दोस्तों, आज आप लोगों के लिए मैं एक बहुत ही खास वीडियो लेकर आया हूं। वो इसलिए क्योंकि आप लोगों में से कई लोगों ने मुझे मेरे XL6 के वीडियोस को देखने के बाद ये सवाल पूछे हैं कि mileage आपको कैसा मिलता है और किस तरीके से mileage जो आपको बराबर मिल रही है उसको आप मेंटेन कैसे कर रहे हैं। तो दोस्तों, ये mileage का जो चक्कर है, इसके ऊपर कई वीडियोस मैंने पहले बनाई थी कि क्या-क्या कंडीशंस हैं जो आपको मानकर चलने हैं जिससे कि आपका mileage बरकरार रहेगा या आपको अच्छी mileage मिलेगी। उन वीडियोस को अगर आप देखना चाहते हैं तो ऊपर दिए गए लिंक को क्लिक कर कर उन वीडियोस को एक्स्ट्रा आप देख सकते हैं। लेकिन आज ये जो वीडियो मैं कर रहा हूँ दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों को उन सारी चीज़ों के बारे में मैं आपको बताऊँगा जिन चीज़ों को मानकर चलने पर या फिर जो भी चेंजेस है उसको करने पर मुझे खासकर बहुत ही बेहतरीन तरीके का mileage इस XL6 Alpha model में मिला है, जो 2023 फरवरी का मॉडल है। आप लोग जानते हैं हम लोगों ने फरवरी में ख़रीदा था। तो दोस्तों, आइए आगे बढ़ते हैं और उन ज़रूरी बातों को जानते हैं जिसके सहारे आपको बेहतरीन से बेहतरीन mileage मिलेगी। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में खासकर कई ऐसे चीज़ों के बारे में मैं डिस्कस करने वाला हूं जिसके सहारे एक्चुअली सचमुच आपकी गाड़ी में आपको mileage ज़्यादा मिलेगा। और दो तीन पॉइंट्स तो ऐसे हैं जिसको जानने के बाद शायद आप भी सोचोगे कि क्या ऐसा हो सकता है। दोस्तों, ये जो चीज़ें मैं आज आप लोगों से शेयर करने जा रहा हूँ, ये मेरी इस लास्ट सेवन मंथ की एक्सपीरियंस है इस गाड़ी के साथ में, क्योंकि इस गाड़ी को मैंने हर एक तरीके से हर एक जगह में चला के देखा है। लोग कहते हैं कि गाड़ी में दम नहीं है, गलत बात है। दो गाड़ियां आ रही है बीच में से और उनके बीच में से मुझे निकलना है, हल्का सा चढ़ाई भी है, मैंने फुल स्पीड में गाड़ी निकाली है, कोई पिकअप की कोई कमी नहीं है, लोग ऐसे ही कहते हैं। इतनी बड़ी गाड़ी है, उसके लिए कई चीज़ों को आपको ध्यान देकर रखना होगा कि पहले से मोमेंटम आपका बनाया हुआ हो तभी ना आप निकल पाएंगे। आप दो किलोमीटर की स्पीड में दौड़ रहे हैं और झट से आपको दस चाहिए तो सर कभी नहीं बन पाएगा, लेकिन अगर आप आठ में दौड़ रहे हैं तो दस चाहिए तो आप कर पाओगे। कुछ इस तरीके का फंडा है इस गाड़ी के साथ में, काफ़ी मज़ेदार है। मुझे तो सचमुच सभी तरीके से इस गाड़ी में सब कुछ बेहतरीन लगा, कोई पावर की कमी मुझे नहीं लगी। लेकिन हाँ, mileage के चक्कर में जब भी मैंने इस गाड़ी को ड्राइव करके देखा है, कई चीज़ों के बारे में मुझे उलट पुलट कर इधर उधर से कई चीज़ों को करने के बाद मुझे दो तीन चीज़ें समझ में आई है जिसके सहारे mileage इस गाड़ी में आपको बीस से ऊपर ही मिलेगा हाईवे में, और टाउन में सोलह सत्रह से ऊपर मिलेगा, ये गारंटी मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन क्या ऐसी चीज़ें हैं जिसको आप करोगे और आपकी गाड़ी में वो चेंजेज आएंगे। जानने के लिए आप ये मेरा वीडियो पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, बीच में स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि मैं उन ज़रूरी बातों के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। अक्सर मेरी पहले वीडियोस के जैसे ही कुछ ऐसे बातों का डिस्कशन मैं इस वीडियो में करूंगा जो शायद ही कभी किसी ने यूट्यूब के किसी वीडियोस में कभी खासकर xl6 के लिए कहीं किया होगा। तो दोस्तों आइए आगे बढ़ते हैं। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर आपको अच्छी mileage चाहिए एक गाड़ी में तो सबसे पहले देखिए दो तीन चीज़ें हैं जो अक्सर सभी लोग कहते हैं, किताबों में भी लिखी हुई है। गियर चेंज करते समय आप गाड़ी के मोमेंटम को ना टूटने दें या फिर ना तोड़ें, यानी ज़्यादा समय मत ले गियर चेंज करने के समय, ताकि आपने एक स्पीड पिकअप किया, गियर को चेंज करने में आराम से चेंज किया, पता लगा स्पीड 40 से 30 आ गया, वैसा नहीं। गियर को आप टाइम में चेंज कीजिए और जब आप गियर चेंज करने के बाद क्लच छोड़ेंगे उस वक्त कितना स्मूथली आप प्यार से क्लच को छोड़ सकते हैं, ये भी mileage में मायने रखता है। तो ये जो गियर को आप स्मूथली चेंज करके आप जब भी आगे बढ़ेंगे तो गाड़ी का मोमेंटम बराबर बरकरार रहेगा। और आपको पहली पॉइंट जो ये मैंने गियर के बारे में बताई, mileage आगे आपको मिलने में ये आपको हेल्प करेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ कि यहाँ इस गाड़ी में एक स्मार्ट हाइब्रिड की फैसिलिटी बनाई हुई है, जो लोग कहते हैं कि स्टार्ट होके बहुत दूर जाना है, विश्वास नहीं करोगे आप, आज सुबह ही की किस्सा है, मैं आपको बता रहा हूँ। गाड़ी घर पे खड़ी थी, कल रात में दिवाली के लिए बाहर खड़ा किया था, गैरेज पे ही थी, अंदर पोर्स पे नहीं थी। बस जस्ट मैंने सुबह गाड़ी को स्टार्ट किया, बैक किया और गेट के बाहर निकाला। और तब तक ये जो अभी आप वीडियो मेरे देख रहे हैं, कैमरा मेरी छोटी बेटी के हाथ में है, तो जब तक बेटी आकर गाड़ी तक पहुंचती, मैंने गाड़ी को गेट के बाहर रोका, लेकिन एक अलग स्टाइल से, वही जिस तरीके से स्पीड हाइब्रिड एक्टिवेट होती है। मैंने क्या किया था, गाड़ी को गैरेज में स्टार्ट किया, थोड़ा सा समय मैंने रोका वहां पर जाकि वो इंजन गर्म हो जाए, थोड़ा चार्ज ज़्यादा होता है, हूँ करके ज़्यादा एक्सेलरेटर लेता है, फिर वो नीचे आता है। ये ज़रूरी है ताकि गाड़ी का इंजन आपका गर्म हो, उसके बाद आप गाड़ी को चलाएं तो इंजन की भी लाइफ बढ़ जाती है। तो फिर गाड़ी को मैंने बैक किया दो बार में, पोर्स में अपना आंगन में बैक किया, बैक करके गेट के बाहर निकाला, मुश्किल से 50 मीटर भी नहीं हुआ होगा, और लेकिन मैंने गेट के बाहर रोकते रोकते गाड़ी को सबसे पहले न्यूट्रल कर लिया था, लेकिन क्लच छोड़ी नहीं थी। जब गाड़ी रुक गई मैंने क्लच छोड़ दी। आप विश्वास नहीं करोगे, स्मार्ट हाइब्रिड मेरी एक्टिव हो गई थी। लेकिन उसके लिए सीट बेल्ट लगाए रखना जरूरी है।
आप लोगों ने ध्यान दिया होगा कि स्मार्ट हाइब्रिड को मेंटेन करने के लिए क्या-क्या चीज़ें ज़रूरी होती है। दोस्तों, आप लोगों में से कई लोग अगर स्मार्ट हाइब्रिड के डिटेल वाला वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर दिए गए आई बटन को जरूर क्लिक कीजिएगा, उस लिंक के सहारे आप स्मार्ट हाइब्रिड वाला डिटेल वीडियो देख सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को इस वीडियो में छोटा सा दो बात बता देता हूं कि अगर आपको स्मार्ट हाइब्रिड एक्टिव करनी है, एक तो सीट बेल्ट आपको ड्राइवर साइड में लगा के रखना जरूरी है, दूसरा ये दरवाज़ा आपको नहीं खोलना है ड्राइवर साइड वाला, इसे खोल देंगे तो भी स्मार्ट हाइब्रिड डीएक्टिवेट हो जाती है। और किस तरीके से आप क्लच और गियर को मेंटेन कर कर पहले न्यूट्रल करेंगे और फिर क्लच को छोड़ेंगे, तो ये भी मायने रखता है कि किस तरीके से स्मार्ट हाइब्रिड एक्टिव होती है। प्लस आप जब कहीं रुक गए और ये कॉम्बिनेशन जो है क्लच और गियर को बनाकर रखने का न्यूट्रल पोजीशन पर, कहीं अगर इधर उधर हो गया और आप रुक गए और वहां दिखा रहा है आपके पैनल पर कि स्मार्ट हाइब्रिड वाली फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, तो उस वक्त दोस्तों मैं आप लोगों को एक ही चीज़ कहूँगा, गाड़ी स्टार्ट में तो रहेगी, आप क्लच छोड़ दीजिए, ब्रेक को दबा के रखिए और कुछ इस तरीके से पैर को ऐसा करके एक्सेलरेटर को एक बार जस्ट प्रेस करके छोड़ दीजिए, हूं करके एक बार प्रेस करके छोड़ दीजिए। देखिए जैसे ही एक्सेलरेटर वापस आएगी अपने पोजीशन पे, आपकी स्मार्ट हाइब्रिड एक्टिव हो जाती है। ये खड़ी गाड़ी में भी आप स्मार्ट हाइब्रिड को एक्टिव कर सकते हैं। तो ये जो स्मार्ट हाइब्रिड एक्टिव होती है ना सर, तो उस वक्त भी आपका तेल का mileage बढ़ जाता है, क्योंकि गाड़ी उस वक्त तेल पे नहीं चलता, बैटरी पे चलता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये दो, दो चीज़ जो मैंने आपको बताई। और तीसरी चीज़, जब भी आप गाड़ी को ड्राइव करते हैं, लोग क्या करते हैं कि रफली गाड़ी को ड्राइव करते हैं और एकदम पूरा फुल रफ, एकदम हूं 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 करके ले गए, फुल रश, उनको निकलना है, स्पीड मेंटेन चाहिए, गजब का फोर्स चाहिए, जैसे कि कोई रेसिंग कार चला रहा हो, उस तरीके से भी आप गाड़ी को चलाएंगे ना। मैंने कोशिश की है, एक वीडियो उसके लिए मैंने अलग से बनाकर भी रखा है, लाऊंगा आप लोगों के लिए बहुत ही जल्द। वर्स्ट से वर्स्ट mileage उस केस में मुझे 12 किलोमीटर पर लीटर की मिली थी। और ड्राइविंग एनालिसिस में अगर आप देखेंगे ना तो दिमाग खराब हो जाएगा आपका। 36% से थोड़ा सा ऊपर है, इतना बदतर ड्राइविंग मैंने किया था, जो बढ़ते बढ़ते लास्ट में 50% से नीचे ही था, मतलब खराब से भी खराब ड्राइविंग मैंने की थी, लेकिन फिर भी मुझे 12 किलोमीटर की एवरेज उसमें मिली। लेकिन मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूं, ये जो एवरेज का मीटर जो यहाँ दिखाता है कि आपको 19 मिल रही है या 15 मिल रहा है या 18 मिल रहा है, ये एक्चुअली जो उस वक्त एडजस्टेड पोजीशन पे रहता है वो आपको दिखाता है।
ये नहीं है कि गाड़ी क्या mileage दे रहा है, गाड़ी उससे ज़्यादा भी दे रहा है होगा, क्योंकि अगर आपको विश्वास नहीं होता है उस वक्त उसी रनिंग पोजीशन पे आप रीसेट करके देखना, आपकी पंद्रह की बीस हो जाएगी, बीस की पच्चीस हो जाएगी, अगर पच्चीस दिखा रहा है तो बत्तीस पैंतीस दिखाएगा। धीरे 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 वो सेटल होकर अपने पोजीशन पर आएगा। इस बात को रखने के लिए भी मैं आप लोगों को ये दो क्लिप जोड़कर आगे दिखा रहा हूँ। देखिए ये जो छोटे छोटे दो क्लिप जो जोड़कर मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ, ये हाल ही में दो दिन पहले मैं काजीरंगा के लिए गया था, जहाँ मुझे यहाँ इस डैशबोर्ड के सहारे पता लगा कि मुझे 19.2 की mileage आई है। लेकिन एक्चुअली ये जो सुजुकी कनेक्ट के ऐप के सहारे मुझे पता लग रहा है, ये आप देख सकते हैं, ये क्या बता रहा है 21, एक ऑलमोस्ट 21, 20.96। तो ये जो चीज़ें हैं कि मुझे 19 दिख रहा था, लेकिन वहाँ 20 की भी रिकॉर्ड हुई है। तो चीज़ वो है, मेंटेन उससे ज़्यादा हो रहा है, लेकिन आपको कम दिखा रहा है क्योंकि पहले की एवरेज कम थी। वहाँ से सारी चीज़ों को सेटअप कर कर एक पोजीशन में लाने में समय लगता है। तो दोस्तों उसके लिए गाड़ी आप कैसे चलाएंगे, ये एक बेहतरीन बात है जो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। पता नहीं आप लोग कैसे मेंटेन करते हैं XL6 में और ख़ासकर दूसरी गाड़ियों में। मेरा तो कुछ हटकर है दोस्तों इस मामले में। देखिए मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहूँगा कि 1988 से मैं गाड़ी चला रहा हूं और मेरा हमेशा से एक ही मतलब रहा है, गाड़ी को जब भी मैं स्पीड के सहारे आगे बढ़ाना चाहता हूं, मेरा एक ही ध्यान रहता है कि भैया स्पीड अगर मुझे लेनी है तो हाथों हाथ ले लो, बस mileage की भूल जाओ आप, चाहे वो 10 की आ जाए फर्क नहीं पड़ेगा। आपको स्पीड अगर 80 की चाहिए, दबाओ, स्पीड 80 तक पहुंचाओ या 100 तक पहुंचा लो आप। उसके बाद आप मेंटेन करना चालू करो वो सारी चीज़ें जो गाड़ी में mileage आपको सही देने के लिए ज़रूरी है। जैसे कि आप एक बराबर स्पीड मेंटेन करें, खासकर इस XL6 में जो सुविधा है, यहाँ देखिए, आइए मैं इसको स्टार्ट कर रहा हूँ। देखिए ये जैसे ही इसको स्टार्ट करता हूँ, यहाँ एक मीटर गॉज आएगा। देखिए ये अभी खाली पड़ा हुआ है, देख रहे हैं ये इसको ठीक है मैं थोड़ा देर के लिए चलाता हूँ, आप देखिएगा इसमें एक ग्रीन रंग की एक आएगी। जैसे ही एक्सेलेटर डालकर मैं गाड़ी को चलाऊंगा, जो आगे बढ़ते हुए आपके एक्सेलेटर के पोजीशंस को बताता है कि गाड़ी आपका उस अनुसार कितना mileage दे रहा है। देख रहे हैं वो ग्रीन कलर निकल कर आ रहा है, जो बढ़कर कभी-कभी 20 के पास पहुंच जाती है और या तो फिर कभी-कभी उससे भी नीचे चली जाती है। तो जब आप एक्सेलरेटर दबाएंगे तो वो नीचे चली जाएगी, और लेकिन जब आप एक्सेलरेटर छोड़ देंगे तो वो ऊपर चली आती है। देख रहे हैं 20 क्रॉस कर गया था, ठीक है। तो इसको अभी फ़िलहाल गाड़ी को मैं यहीं रोक रहा हूँ।
ये जो ग्रीन कलर का जो सामने जो मीटर उभर कर आता है जब भी आप गाड़ी को चलाते हैं, वो भी एक बहुत ज़रूरी चीज़ है जो आपके mileage को हर वक्त दर्शाता रहता है। आप जब भी एक्सेलेरेटर देंगे वो कम हो जाएगा, जब आप एक्सेलेरेटर छोड़ देंगे वो बढ़कर 50 तक दिखा देता है। तो ये जो चीज़ है जो मैंने कहा कि आप सबसे पहले तो अपनी स्पीड बढ़ा लो, 80 90 100 जो भी आपको चाहिए वहाँ तक पहुँचो। mileage की चिंता छोड़ दो आप, आपको बस स्पीड मेंटेन करनी है, वहाँ तक पहुँचो। उसके बाद आप एक्सेलेरेटर छोड़कर एक बरकरार स्पीड को मेंटेन करने के लिए उस जो ग्रीन कलर की जो लाइन उभर कर आती है ना, उससे ध्यान देकर आपको गाड़ी चलाना है कि ताकि आप एक्सेलेरेटर उतना ही दबाएं जिससे आपकी स्पीड भी मेंटेन हो और वो चीज़ जो आपको सामने दिख रही है ग्रीन वाली जो मीटर, वो 20 से ऊपर रहे। थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि दोनों में चीज़ को देखकर समांतर गाड़ी को हाईवे में चलाना भी सही चीज़ नहीं है। इतना मतलब आसान भी नहीं है कि क्योंकि सामने से ट्रैफिक रहती है, कई चीज़ों को हमें ध्यान देना पड़ता है। लेकिन एक आध बार जब आप इन चीज़ों को ध्यान देकर ड्राइव करना चालू करोगे ना, आपकी आदत बन जाएगी। मुश्किल से हफ्ते दिन में आप इस चीज़ को कॉम्बिनेशन में ला पाओगे कि चला भी रहे हो और वहाँ देख भी रहे हो और पैर से आप उसको मेंटेन भी कर रहे हो। ठीक है, तो दोस्तों इन छोटी-छोटी चीज़ों को अगर आप मिलाकर गाड़ी को आगे चलाओगे तो आपको mileage तो बेहतरीन मिलेगी ही, लेकिन उससे भी ज़्यादा ज़रूरी एक चीज़ है जो मैंने खोज कर निकाली है। एक्चुअली आपको विश्वास नहीं होगा, आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। चलिए नीचे चलते हैं, आप वहाँ से घूम के आओ, दिखाता हूँ। नीचे चलते हैं, आइए मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। ये ज़रूरी चीज़ मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ दोस्तों, जो यहाँ ड्राइवर के डोर के पास में यहाँ लिखा हुआ रहता है। ये देखिए, यहाँ देखते हैं आप कौन से टायर में आपको क्या प्रेशर मेंटेन करके चलना है वो लिखा हुआ है। देखिए टायर साइज जो अपनी गाड़ी में लगी हुई होती है और रिम साइज वगैरह दिया हुआ है, उस अनुसार आप फ्रंट में कितना प्रेशर रखेंगे और रियर में कितना प्रेशर रखेंगे। लोड ज़्यादा है तो प्रेशर बढ़ाइए, 38 तक दिया हुआ है, लेकिन फ्रंट में 32, पीछे 38। अगर नॉर्मल कंडीशन है तो दोनों में 29 29 देख रहे हैं। ये जो चीज़ है ना दोस्तों, ये चीज़ एक्चुअली क्या है कि मुझे तो कभी गाड़ियों के इस मामले को कभी समझ में आया ही नहीं है, क्योंकि मैंने छोटा में हमेशा एक ही चीज़ पढ़ाई की है। वो जानने के लिए आप लोगों को दोबारा बताना चाहता हूँ कि फ्रिक्शन जितना ज़्यादा होगा, यानी सड़कों में घिसरन जितना ज़्यादा होगा, सड़क का पकड़ आपके गाड़ी में उतना ही ज़्यादा होगा और गाड़ी को उतना ज़्यादा फोर्स लगाना होगा आगे बढ़कर जाने के लिए। मैं तो इसी सिद्धांत पे अपने दिमाग में भी यही चीज़ सीख कर छोटा से बड़ा हुआ हूँ और उसी दिमाग में सीखी हुई चीज़ को मैं यहाँ भी इम्प्लीमेंट करता हूँ। दोस्तों, आप लोगों में से कई लोगों ने मुझे ये सवाल पूछा है कि आप गाड़ी में टायर प्रेशर कितना मेंटेन करते हैं।
दोस्तों, आप सुनकर दंग रह जाओगे। यहाँ तो तीस की दिखा रही है एवरेज दोनों टायर में। अगर लोड ज़्यादा हो तो बत्तीस अड़तीस करने के लिए लिखा हुआ है, लेकिन आप विश्वास नहीं करेंगे। आप करके देख लीजिए आप अपनी गाड़ी में तीस की एवरेजिंग चारों चक्के में आपको mileage क्या मिलेगी। मैं बिना देखे आपको बता रहा हूँ, आपकी mileage बारह तेरह के आसपास आ जाएगी। टाउन में कभी-कभी ग्यारह भी दिखाएगा और हाईवे में तो आप भूल जाओ अठारह से ऊपर आपको मिलने से रहा। लेकिन आप चालीस का कर लो, हर एक टायर में चालीस पॉइंट का हवा डाल लो आप, चाहे नाइट्रोजन डालो चाहे नॉर्मल डालो, वो आपकी इच्छा है। आप देखना आपकी टाउन की mileage बढ़कर सत्रह से ऊपर चली जाएगी, जो अठारह भी हो सकता है। मुझे तो सत्रह अठारह मिल रही है टाउन में। और ये जो छोटे-छोटे दो क्लिप्स है मैं आपको अभी शेयर कर रहा था थोड़ी देर पहले, दोबारा दिखा रहा हूँ आपको। हाँ, चालीस की पॉइंट पे मुझे इक्कीस तक का mileage मिला है। काजीरंगा लास्ट में गया था अभी दो दिन पहले, वहाँ का बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। तो दोस्तों, जब ये गाड़ी मुझे कंपनी की तरफ से मिली थी, आप सुनकर हैरान हो जाओगे। पता नहीं क्यों कंपनी वाले ने डिफ़ॉल्ट भेजा या उन्होंने कुछ करके भेजा, मुझे समझ में नहीं आया। मैं जब भी गाड़ी लेके सबसे पहले कंपनी से निकला, मैं एक टायर के दुकान पे गया और इन टायर्स में कितनी हवा भरी गई थी मैं दिखाता हूँ, आइए। ये जो टायर का जो नॉब है ना, इसके सहारे आपके टायर में कितना हवा भरा जाता है, इसको खोलकर, ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो, तो मैंने जो देखा था कि जब ये टायर प्रेशर नापने के लिए उस टायर वाले ने उस पर मशीन लगाई ना, आप विश्वास नहीं करोगे, उसमें मैंने जो प्रेशर देखा आपको बताऊंगा तो आप भी सोचोगे ऐसा थोड़ी होता है, लेकिन आप विश्वास नहीं करोगे, यहाँ हर चारों का चारों टायर में एयर प्रेशर दिखा रहा था बावन का, फिफ्टी टू, यानी पचास मान के चलो आप। दो पॉइंट तो मैंने छोड़ दी, उसकी मीटर की भी गलती हो सकती है। और उन पहले दिनों में, यानी पहले हफ्ते दस बारह पंद्रह दिनों में मुझे mileage ट्वेंटी थ्री तक का भी मिला था। आज तो ट्वेंटी वन का मिला है चालीस में। तो दोस्तों, मैं आप लोगों को एक ही चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपकी गाड़ी में mileage आपको चाहिए तो ये जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं, मैंने आपको वो तो बताई है, वो आपको करके चलना है। लेकिन टायर प्रेशर में मैं आपको कह रहा हूँ, चिंता मत कीजिएगा, यहाँ में भी बहुत गर्मी रहती है, टायर ब्लस्ट होगा, कुछ ऐसा होगा, टायर हीट हो जाएगी, ऐसा कुछ चीज़ नहीं है। चालीस से ऊपर ही सके तो पचास रखिएगा टायर में एयर प्रेशर का मात्रा। देखिए आपको mileage नहीं मिलता है तो मुझे बताइएगा फिर।
कि मुझे 50 करके भी mileage नहीं मिल रही है, क्योंकि मेरा तो एक ही सिद्धांत है जो समझ में आ रहा है, जितनी ज़्यादा हवा टायर के अंदर होगी उतना बढ़िया तरीके से टायर फूलेगा और उतना फिट होने के कारण रास्ते के संपर्क में उतना टायर का कम हिस्सा आएगा और जिसके चलते गाड़ी बहुत कम फ्रिक्शन में आगे जाएगी। तो mileage तो मिलना ही है उसी सिलसिले में, साइंस का बात बता रहा हूं मैं आपको। और अगर फिर भी आपको कहीं mileage नहीं मिल रहा है इतना कुछ करने के बाद में भी, तो दोस्तों एक बहुत बेहतरीन चीज़ जो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा वो ये है। एक मिनट, मैं बोनेट खोल लेता हूँ, मैं आपको बताता हूँ। देखिए, गाड़ी के अंदर आपका ऑक्सीजन सेंसर होता है, ठीक है। ये भी वापस फिर वही साइंस वाली कहानी हो गई कि हम लोगों ने पहले क्या पढ़ाई की थी। ऑक्सीजन सपोर्ट्स बर्निंग हम लोगों ने एक ही चीज़ सीखा था, घूम फिर के गाड़ी में भी वही कहानी है। पहले कार्बोरेटर वगैरह होता था जिसमें एयर की मात्रा कंट्रोल करने के लिए नब हुआ करता था। उस नब को घुमाकर मैकेनिक अपने हिसाब से सेट करता था कि असली में कितना हवा गाड़ी के अंदर जाएगा, उस मात्रे के अनुसार कितना तेल जलेगा। आजकल वैसा नहीं होता है। आजकल इंजन में ऑक्सीजन सेंसर्स लगाए गए हैं। ये आप देख सकते हैं, यहाँ ये सिलेंडर लगा हुआ है, इसके नीचे वहाँ ऑक्सीजन लग, सेंसर्स लगे हुए हैं और ऊपर के नॉब में भी एक यहाँ सिस्टम फिट किया गया है। तो दोस्तों, ये जो ऑक्सीजन सेंसर है जो आपकी गाड़ी के अंदर लगी हुई है, जो हवा से ऑक्सीजन की मात्रा सेंस करके गाड़ी में जो कंबशन का जो सिस्टम है उसको पूरा करने के लिए सही ढंग से गाड़ी को एयर देता है, वो मात्रा अगर आपकी गाड़ी का ऑक्सीजन सेंसर सही है, जहां तक मुझे ढूंढ फिर कर मेरे ज्ञान के अनुसार XL6 के लिए छः सौ चौरासी से 745 के भीतर आपकी आंकड़े होनी चाहिए। इस रेंज में अगर आपका ऑक्सीजन सेंसर काम करता हुआ दिखा रहा है, क्योंकि वो कंप्यूटर का पैनल अंदर होता है, उसमें जब भी आप अपना तार वाला क्लिप लगाएंगे और कंप्यूटर के पैनल में आप चेक करेंगे किसी भी सर्विस सेंटर में जाकर, वहाँ गाड़ी की हर एक चीज़ दिखाई जाती है। तो वहाँ कितना ऑक्सीजन सेंसर काम कर रहा है, क्या रेट में ऑक्सीजन बर्न कर रहा है गाड़ी स्टार्ट करने पर, वो भी आपको दिखाएगा। तो अगर आपके ऑक्सीजन सेंसर ज़्यादा दिखा रहा है, मानिए 1600, 1700, 1800 कुछ ऐसा रीडिंग्स दिखा रहा है, तो दोस्तों ये चीज़ गारंटी है, मान कर चलिए आपका ऑक्सीजन सेंसर ख़राब हो चुका है और आपको चाहिए कि आप उस ऑक्सीजन सेंसर को जल्द से जल्द बदली करवाएं और फिर बेहतरीन से बेहतरीन mileage पाएं।
तो दोस्तों, मेरी ये जो बातें हैं जिसके सहारे मैंने अपनी गाड़ी में बराबर 20 से ऊपर हाईवे में mileage, परसों तो मैं काजीरंगा गया था जहां मुझे 21 के ऊपर mileage मिला और आप सुनकर दंग रह जाओगे अंदर कितने लोग थे, फुल फुल। मैं चला रहा था, सामने एक सज्जन बैठे थे, पीछे उनकी वाइफ थी, बगल में उनकी बेटी थी, पीछे एक सीट में मेरी छोटी बेटी थी जो अभी आपके लिए ये वीडियो बना रही है, और उसके बगल में आप और भी सुनकर दंग रह जाओगे, दो फुल फुल बड़ी साइज वाली ट्रॉली बैग्स एक के ऊपर एक रखी हुई थी, दो हैंडबैग भी बगल में रखा हुआ था, तो लगेज भी इतना था। फुल लोड गाड़ी में मुझे 21 की mileage मिली है। बाकायदा सुजुकी कनेक्ट का ऐप भी बता रहा है, लेकिन मुझे अंदर से 19 ही दिखा रहा था, लेकिन उसमें वैसा आया है। तो दोस्तों, ये जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं, खासकर बाकी सब चीज़ें तो आपके कंट्रोल में नहीं है, आपकी चलाने के तरीके में मौजूद है सब चीज़ें, ठीक है। ऑक्सीजन सेंसर में गड़बड़ होगी तो आपको बदलना पड़ेगा, लेकिन बाकायदा ये जो टायर प्रेशर वाली जो कहानी है, ठीक है, ये आपके कंट्रोल पे है। इसको आप अपने अनुसार मेंटेन कीजिए, 40 से ऊपर रखिए, हो सके तो 50 रखिए। आपको mileage नहीं मिलती है या फिर mileage में फ़र्क नहीं आती है तो बताइएगा आप। तो दोस्तों, आज के लिए mileage वाली वीडियो में जोरहाट आसाम से इतना ही। आप लोगों को ये xl6 वाली mileage की कन्वर्सेशन वाली वीडियो कैसी लगी, मेरी कही गई बातों से आप सहमत है या नहीं है, कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों, आप लोगों में से जो भी आज हमारे इस चैनल में नए हैं, हमारे इस वीडियो में नए हैं, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और आगे बढ़ते हुए बेल बटन को प्रेस जरूर कीजिएगा ताकि आप हमारे आने वाले हर नए वीडियो को बराबर पा सकें। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय।